Hello students and welcome to the Commerce uncle. तो यस, आज की स्टूडियो में हम Gujarat University exams March 2021 Bcom Sem 1 के लिए हमारा सब्जेक्ट है general English, that mean English, उसके लिए most IMP questions and exam paper pattern देखने जा रहे हैं, पेपर स्टाइल आप लोग कह सकते हैं। तो इंग्लिश में क्या है ना दोस्तों, हमारी जो गुजराती मीडियम बुक है, गुजराती मीडियम वाले स्टूडेंट और इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट, ओके, ये यूनिवर्सिटी ने होशियारी मारने के लिए क्या किया है, गुजराती मीडियम का स्टूडेंट के लिए भी बुक अलग है, that mean syllabus अलग है, और इंग्लिश मीडियम के लिए भी syllabus अलग है। इंग्लिश मीडियम के लिए आपकी बुक आती है पिनेकल, और गुजराती मीडियम के लिए आपकी बुक आती है ब्यूटीफुल माइंड्स। मैंने आज, आज के स्टूडियो में दोनों के लिए, दोनों के लिए मैंने आप, आज के स्टूडियो में आपको मोस्ट IMP questions और एग्जाम पेपर देखे, तो that means ये वीडियो आप दोनों मीडियम के लिए यूजफुल होने वाला है। और pdf की लिंक, इस pdf, पूरी pdf की लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखूंगा, जहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो let's start. तो सबसे पहले आपको, आप लोग पेपर स्टाइल जानती है सब लोग, आपको दो सेक्शन हो गए, तो भी मैं ब्रीफ में डिस्कशन कर लेता हूँ। आपको दो सेक्शन दिखेंगे मिलेंगे पेपर स्टाइल में अपनी। सेक्शन वन में आपको कुल फोर क्वेश्चन दिखेंगे, आपको उन फोर क्वेश्चन में से कोई भी दो लिखने होंगे। एक क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क का होगा, that means आपके वो चार में से आप दो लिखेंगे तो आपके फोर्टी हो जाएंगे और आपको टेन मार्क के एमसीक्यू दिखेंगे। अब एमसीक्यू इंग्लिश के लिए हम एमसीक्यू नहीं कह सकते, क्योंकि अगर वो चाहे तो फिल इन the blank और ट्रू फॉल्स भी दे सकते हैं आपको, वो हम बाद में डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले हम देख लेंगे पेपर स्टाइल। तो यस, जो मैंने फोर क्वेश्चन कहे आपको, उसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर वन होगा ना हमारा जो, और यस वो फोर के फोर क्वेश्चन एक दूसरे के और में हो गए। तो हमारा question number one, question number two, question three और क्वेश्चन फोर, ये फोर एक फोर क्वेश्चन फ्रेंड्स एक दूसरे के और में है। आप चाहो तो क्वेश्चन वन भी लिख सकते हो और उसके बाद डायरेक्टली क्वेश्चन थ्री भी लिखते हो, लिख सकते हो। आप चाहो तो डायरेक्ट टू भी लिख सकते हो और वन भी लिख सकते हो। मतलब कि ये जो चार क्वेश्चन है ना आपको दिए जाए पेपर में, उसमें से आपको कोई भी दो लिखने हैं। ओके, तो let's start. तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन होगा वो हमारा रहेगा यूनिट नंबर वन में से, और वो ट्वेंटी मार्क का होगा। जैसे मैंने आगे कहा वैसे ही हर एक क्वेश्चन ट्वेंटी का होगा, तो फिर ये क्वेश्चन भी ट्वेंटी का होगा। और यस, अब हम बात करेंगे हमारा यूनिट नंबर वन में से आएगा, तो यस गुजराती मीडियम के लिए भी यूनिट वन में से आया आएगा और इंग्लिश मीडियम के लिए भी यूनिट नंबर वन में से आएगा। गुजराती मीडियम के लिए हमारे चैप्टर है यूनिट वन में digital India, lemon yellow and fig, three में father self and yes English medium के लिए हमारे चैप्टर्स है फ्रेंड्स यूनिट वन के लिए the boy who broke the bank, black boy the extract, the man who redefine the digital age. ये तीन चैप्टर है हमारे इंग्लिश मीडियम के लिए, ये तीन है गुजराती मीडियम के लिए। तो आपका question number one unit number one में से आएगा। और यस, आप लोग यहाँ पे Here will get brief question and short notes. तो यस, आपको ये जो हमारी तीन तीन यूनिट है, तीन यूनिट गुजराती मीडियम के और तीन यूनिट इंग्लिश मीडियम के, आपको जो गुजराती मीडियम वाले बच्चे हैं उनके एग्जाम में क्या होगा, आप सभी आप पेपर होगा ना, पेपर वो एक ही आएगा, मतलब एक ही पेपर में आप दोनों के पेपर हो गए। एग्जाम पेपर की बात कर रहा हूँ मैं, ये बहुत ही डिस्कशन वाला प्रॉब्लम है, मैं आपको कह देता हूँ अभी। जब आपका एग्जाम पेपर है ना, एग्जाम पेपर वो एक ही कॉपी आएगी जिसमें, जिसमें इंग्लिश मीडियम का भी पेपर होगा और गुजराती मीडियम का पेपर होगा। आपको अपना पेपर देख के राइट डाउन शुरू कर देना है और इंग्लिश मीडियम को भी अपना पेपर देख के शुरू कर देना है। वो लोग ऊपर सब कुछ लिखेंगे और फिर आपको स्टार्ट करना है। ओके, वो आपको जब आप एग्जाम देंगे, जब जो प्रोफेसर होगा आपको कहेगा एग्जाम देने एग्जाम हॉल में, तो यस हमें क्या लेने का यहाँ पे ब्रीफ क्वेश्चन है, शॉर्ट नोट हमारे यूनिट नंबर वन में से। ओके, हमारे मैंने चैप्टर कौन से में डिस्कशन कर लिया है यहाँ पे, और तो ये क्वेश्चन होगा ट्वेंटी मार्क का। लेकिन यस फ्रेंड्स, अब ब्रीफ क्वेश्चन कितने मार्क के हो गए और शॉर्ट नोट्स कितने मार्क के आपको आएंगे वो डिफाइन नहीं है, लेकिन यस ये दोनों मिलके आपका क्वेश्चन नंबर वन में ट्वेंटी मार्क का होगा। तो मैं आपको शॉर्ट नोट के आईएमपी तो दे ही देता हूँ यहाँ पे। और ब्रीफ क्वेश्चन के लिए आप लोग क्या कीजिएगा, या फिर अपनी कॉलेज की फैकल्टी को कहेगा, या फिर पिछले दो तीन ईयर के पेपर आप लोग देख लेना। ओके, तो हमारा unit number one question number one finish. अब आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू, जो भी यूनिट क्वेश्चन वन के और में होगा। और यस, इस pdf की लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखिए, जहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। Don't forget to download and share the video. तो yes, question number two unit number two में से होगा। गुजराती मीडियम के लिए चैप्टर या फिर पोएम होगी यहाँ पे, father returning home, stopping by the woods on a snowy evening, and three होगी लीजर। इंग्लिश मीडियम के लिए पोएम होगी where the mind is without fear, the seven ages of man, and three number पर द रोड नॉट टेकन। तो यहाँ पे भी ये क्वेश्चन भी सेम फ्रेंड्स ट्वेंटी मार्क का क्या रहेगा आपका। और यहाँ पे कि आप क्वेश्चन वन के जैसे ही ब्रीफ क्वेश्चन और शॉर्ट नोट ही देखने को मिलेंगे ट्वेंटी मार्क का। और यहाँ पे भी डिफाइन नहीं है कि भाई आपको कितने मार्क के शॉर्ट नोट आएंगे और ब्रीफ क्वेश्चन आएंगे, लेकिन ये दोनों आएंगे वो कंपलसरी ही है ट्वेंटी मार्क पे। तो ये हो गया हमारा question number two, unit number two में से आएगा। अब हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, जो भी क्वेश्चन टू के वर्ड में होगा। तो हमारा unit number question number three है जो आएगा हमारे यूनिट नंबर थ्री में से, और यूनिट नंबर थ्री ग्रामर है। अब यहाँ पे है ना सभी मीडियम में यहाँ पे बुक एक हो जाती है, समझ रहे हो आप लोग। जो यूनिट नंबर टू टू एंड फ्रेंड्स वन ही अलग अलग थे, उनमें उनमें ही चैप्टर का फेरफार था। यहाँ पे तो अब ग्रामर तो आप दोनों को एक ही आएगा, गुजराती मीडियम के लिए इंग्लिश मीडियम के लिए। तो यस, आपको ग्रामर आएगा यूनिट नंबर थ्री में से आपके क्वेश्चन नंबर थ्री। तो आप यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक दिखेंगे और वो कैसे देंगे, ए और बी है हमारे यहाँ पे। तो आपको मैं भी अगर एज पर माई इंफॉर्मेशन आपको टेन मार्क के friends do be and have as a main verbs लिखने को मिलेंगे, जिसमें आपको एक सेंटेंस होगा, बीच में फिल होगी, fill in the blank blank होगा और आपको ब्रैकेट में टू वर्ड्स दिखेंगे, जिसमें से आपको कोई भी एक वर्ड जो ट्री हो सेंटेंस के मुताबिक वो आपको लिखना होगा। वैसे ही टेंसेस में भी ऐसा ही होगा, आपको सेंटेंस दिखेगा, ब्रैकेट में दो वर्ड दिखेंगे, तो आपको जो भी वर्ड ठीक सेंटेंस के मुताबिक हो वो आपको सेंटेंस में फिल इन द ब्लैंक में डालना होगा। तो ये हो गया हमारा ट्वेंटी मार्क का आएगा ये unit number three question number three में, और ग्रामर होगा। अब आएगा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, जो भी और में ही होगा क्वेश्चन नंबर थ्री के जिन्हें मैंने आगे बात की वैसे ही। Question number four unit number four में से आएगा। यूनिट नंबर फोर है हमारा दोनों मीडियम के लिए कॉम्प्रिहेंशन एंड कंपोजिशन, उसमें हमारा ए और बी होगा, पैराग्राफ राइटिंग और कॉम्प्रिहेंशन ऑफ पैसेज। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो आपको क्या होगा, ये भी क्वेश्चन भी आपका ट्वेंटी मार्क का रहेगा। तो यस, आपको पैराग्राफ राइटिंग आएगी और कॉम्प्रिहेंशन ऑफ पैसेज आएगा, मतलब कि गुजराती में लोग कहे को फकरानु संक्षिप्त, जो आप गुजराती में देख के आए हुए। और पैराग्राफ राइटिंग में क्या होगा, आपकी बुक पे पीछे आपको फोर्टी टू सिक्सटी पैसेज पैराग्राफ दिखेंगे। आप लोग देख लेना, सभी सभी महात्मा गांधी है, डॉक्टर आम्बेडकर, उन सबके ऊपर लिखा होगा। तो आपको एग्जाम में भी उनमें से कोई भी एक पर आएगा पैराग्राफ राइटिंग और कॉम्प्रिहेंशन ऑफ पेजेस पैसेज भी आपको अपनी बुक में दिया होगा, उसमें से ही आएगा। अब हो गए ये दोनों के ट्वेंटी मार्क के। अब यहाँ पे वो डिसाइडेड नहीं है फ्रेंड्स कि भाई ये कितने का होगा ये कितने का मार्क्स आएगा, लेकिन आएगा वो कंपलसरी है। अब हमारा आएगा question number two, sorry question number two नहीं, सेक्शन नंबर टू, मतलब कि हमने ये चार क्वेश्चन हो गए ट्वेंटी मार्क के, तो हमने उसमें से दो ही लिखने हैं। तो डेट में ट्वेंटी मार्क, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी हमारे कितने हो गए, फोर्टी हो गए। ओके, एग्जाम पेपर स्टाइल। अब टेन मार्क जो रहते हैं ना आपके, वो आपके आएंगे एमसीक्यू में, वो आपको दिखने मिलेंगे सेक्शन टू में हमारे। ओके, सेक्शन टू में क्या रहेगा फ्रेंड्स, आपको टेन मार्क के अभी इंग्लिश है, तो यहाँ पे आपको वो लोग टेन मार्क में ट्रू और फॉल्स भी दे सकते हैं, या फिर एमसीक्यू भी दे सकते हैं, या फिर फिल इन द ब्लैंक भी दे सकते हैं। लेकिन I think fill in the blank आने के चांसेस कम है, लेकिन यस ट्रू और फॉल्स और एमसीक्यू के चांसेस पूरे के पूरे हैं। तो आपको अपनी बुक से पीछे के सभी एमसीक्यू और और जो ट्रू और फॉल्स है वो आपको प्रिपेयर कर लेने हैं। अब मैं आपको दे देता हूँ शॉर्ट नोट्स आईएमपी है जो हमारी, वो मैं आपको दे देता हूँ। यस, तो मैंने यहाँ पे दोनों मीडियम के लिए शॉर्ट नोट डाल रखी है। सबसे पहले गुजराती मीडियम के लिए, उसके बाद है इंग्लिश मीडियम के लिए। तो सबसे पहले हम गुजराती मीडियम की देख लेते हैं। तो यस, मैंने आपको छः छः दी है दोनों मीडियम के लिए। सबसे पहले the pillars of digital India programmes, दूसरे नंबर आपकी स्वामी, थर्ड नंबर पे रत्नम, फोर्थ नंबर है father returning home a loneliness of an old man, five central idea of the poem stopping by the woods and evening, six number पे है theme the leisure. Okay, leisure की आपको थीम आपको अपनी बुक में से मिल जाएगी। तो ये गई शॉर्ट नोट गुजराती मीडियम के लिए। अब लिख ले इंग्लिश मीडियम के लिए क्या है। तो yes, title of the story the boy who broke the bank, उसके बाद है the black boy mother, three पर है the man who redefine digital ages, उसकी आप तो थीम या आइडिया कर सकते हैं। सेवन नंबर पर है, ओके सॉरी फोर नंबर ऊपर है seven stages outlined in poem. जो हमारी पोएम है the seven ages of man, उसमें जो सेवन स्टेज आपके दिए गए हैं वो आपको प्रिपेयर कर लेने चाहिए। और यस, फाइव नंबर है idea of poem where the mind is without fear, six number पे द रोड नॉट टेकन। अब आप ये छः छः कीजिए ना, वो मिनिमम है। मैं आपको एक आइडिया देता हूँ कि भाई शॉर्ट नोट कैसे प्रिपेयर करनी चाहिए। मैंने आईएमपी तो दी रखी है, लेकिन आपको कैसे प्रिपेयर करनी चाहिए पता है फ्रेंड्स। सभी अपने जो यूनिट है ना, सभी चैप्टर्स, उसमें से आपको एक एक जो शॉर्ट नोट है वो कौन सी थीम वाली या आइडिया वाली। ओके, अभी ये जैसे कि the title of the story the boy who broke the bank, तो आपको क्या करना चाहिए इसका, या तो आपको इसको थीम कर लेनी चाहिए या फिर आइडिया कर लेना चाहिए। तो आप अगर आपको इस यूनिट में से फिर आपको इस चैप्टर में से कोई भी शॉर्ट नोट आ, आएगी ना फ्रेंड्स, तो आप लिख सकते हैं। जैसे कि अपन ये आपको ये आप, आप करके गए टाइटल ऑफ द स्टोरी नहीं करके, लेकिन आप करके गए the boy who broke the bank की आपको थीम करके गए हैं और आइडिया करके गए हैं, और वो आपको एग्जाम में पूछेगा कि टाइटल ऑफ द स्टोरी, तो दोनों का आंसर तो सेम ही रहने वाला है। ओके, तो आप लोग ऐसे कर सकते हैं शॉर्ट नोट के लिए। तो ये हो गई हमारी पेपर स्टाइल आईएमपी। और यस, अब मैं आपको कहूँगा कि आपको कौन सी यूनिट करने चाहिए, ये यूनिट फोर में से आपको कौन सी यूनिट करने चाहिए दो। तो मैं आपको कहूँगा अगर आपका ग्रामर अच्छा है ना फ्रेंड्स, अगर आप रोकड़ा मार्क्स चाहिए तो आप यूनिट नंबर थ्री कर सकते हो, क्योंकि क्या रहेगा यूनिट नंबर वन और टू में क्या रहेगा, अगर आप क्वेश्चन क्वेश्चन लिखेंगे आपको आएगी तो भी हम रोकड़े मार्क यहाँ पे नहीं कह सकते। यहाँ पे आपको ग्रामर मिस्टेक में मार्क कट होने की संभावना प्रोबेबिलिटी रहेगी। लेकिन यहाँ के अगर आपको फिल इन द ब्लैंक आपने राइट फिल की होगी ना, तो आप लोग कंपल्सरी यहाँ पे ट्वेंटी मार्क आपको आ जाएंगे। और यस, अगर आपने ये दो कर लिए तो don't mention, आपको चिंता की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर इसमें से कि आप अगर दो कब कर सकते हैं कि भाई आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन हो इन दोनों में, क्योंकि ये दोनों थियरी वाले हैं। ओके, तो आपको यूनिट वन और टू उन दोनों में से कोई भी एक कर लेना चाहिए और ये थ्री एंड फोर में से कोई भी एक कर लेना चाहिए। क्या कहा मैंने? थ्री एंड फोर में से एक और वन एंड टू में से एक। ओके, तो फिर हमारे फोर्टी मार्क ये हो जाएंगे और टेन मार्क के एमसीक्यू आ जाएंगे। तो ये थी पूरी पेपर स्टाइल और आईएमपी क्वेश्चंस। पीडीएफ की लिंक में नीचे डाल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for support and love.